मई माह 2023 के आखिरी दो दिन तुला राशि के लोगों के लिए कैसे होने वाले हैं, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे 30 मई और 31 मई 2023 के tula rashifal के बारे में कि इन दो दिनों में क्या कुछ विशेष होने वाला है, कौन सा ग्रह राशि बदलेगा, किन ग्रहों की युति होगी, क्या शुभ तिथि होंगी, क्या शुभ नक्षत्र होंगे, क्या आप उपाय कर सकते हैं, कौन सा समय इन दो दिनों में आपके लिए सबसे बेहतर रहेगा। इन दो दिनों में होने वाले हर एक परिवर्तन के बारे में मैं आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ। तो अगर आप वीडियो पर नए हैं तो हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। यहाँ आपकी राशि से जुड़ी हुई हर एक जानकारी आपको प्राप्त होती है। तो हम 30 मई और 31 मई की बात कर रहे हैं कि इन दो दिनों में क्या कुछ विशेष होने वाला है। सबसे पहले हम बात करेंगे इन दो दिनों के ग्रह नक्षत्रों की स्थिति के बारे में। अभी जो 30 मई का दिन है ये मंगलवार का दिन है और मैं आपको बता दूं कि ज्येष्ठ मास का आखिरी मंगलवार है, जिसको बड़ा मंगलवार कहते हैं। अपने आप में विशेष है, अपने आप में खास है। शुक्ल पक्ष की 10वीं तिथि रहेगी और हस्त नक्षत्र रहेगा। हस्त नक्षत्र जो है बहुत ही अच्छा नक्षत्र माना जाता है। इसके स्वामी सूर्यदेव होते हैं। सिद्धि नाम का योग बना हुआ है, इसके स्वामी गणेश भगवान हैं और चंद्रमा कन्या राशि में है और सूर्य तो वृषभ राशि रोहिणी नक्षत्र में है ही। अब इस दिन रवि योग भी बनेगा और एक चीज़ और है कि इस दिन आपकी राशि के स्वामी शुक्रदेव का राशि परिवर्तन भी है। शुक्रदेव इस दिन कर्क राशि में प्रवेश करेंगे। मंगल वहां पहले से विराजमान है, तो मंगल के साथ शुक्र की युति होगी जो कि 1 जुलाई तक रहने वाली है। काफ़ी लंबा ये समय रहेगा, इसका प्रभाव भी आपको देखने को मिलेगा। अब 31 मई के बारे में जानते हैं। बहुत ही विशेष दिन है, बहुत ही महत्वपूर्ण दिन है, क्योंकि ये एकादशी का दिन है और ये जो एकादशी है ये निर्जला एकादशी है। जो सभी एकादशी 24 एकादशी होती हैं, सभी एकादशियों में सर्वश्रेष्ठ मानी जाती है। बहुत अधिक इसका महत्व होता है। तो इस दिन सुबह 6 बजे तक तो हस्त नक्षत्र है, उसके बाद चित्रा लग जाएगा। व्यतिपात नाम का योग है, साथ में सर्वार्थ सिद्धि नाम का योग भी बना हुआ है। सर्वार्थ सिद्धि योग में ये एकादशी आई है। चंद्रमा जो है वो कन्या राशि से निकलकर इस दिन तुला राशि में आएंगे और सूर्य तो हैं ही वृषभ राशि रोहिणी नक्षत्र में। अब रवि योग भी बनेगा इस दिन। तो ये हो गई है हमारी ग्रहों की स्थिति। अब इन्हीं के आधार पर जानेंगे ये दो दिन कैसे होंगे, इन दो दिनों में क्या कुछ खास मिलेगा आपको, आपकी जो आ, क्या उपाय आप कर सकते हैं जो आपके लिए बड़े हितकर साबित होंगे, क्योंकि समय ही ऐसा है, दिन ही ऐसे हैं। तो पहले 30 मई के बारे में जानेंगे। 30 मई का दिन आपके लिए कैसा रहेगा।
पहला तो आपकी राशि के स्वामी इस दिन राशि बदल रहे हैं, चंद्रमा की राशि में जाएंगे। और तुला राशि के लोगों के लिए मैं बता दूं, आज के दिन आपको अपने स्वास्थ्य का थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ सकता है, क्योंकि ऐसा हो सकता है कि आपका पारा किसी वजह से चढ़ा हुआ हो, यानी किसी वजह से आपके अंदर गुस्सा भरा हुआ हो। अब अगर गुस्सा अंदर भरा रहेगा तो काम को बिगाड़ने का कार्य ज़रूर करेगा। कब गुस्सा फूट जाए, कब किस बात के ऊपर आप बिखर जाएं, तो ये आपको ध्यान रखना है, वरना बने बनाए काम को आप बिगाड़ भी सकते हैं। इसके अलावा बाकी चीज़ों में चीज़ें, स्थितियां जो हैं वो काफ़ी अच्छी दिखाई दे रही हैं। आपको अपने धन का किस तरह से उपयोग करना है, कैसे आपको संचय करना है, क्या आपको इन्वेस्टमेंट करना है, ये हुनर आज आप सीख सकते हैं और इस हुनर को सीखकर अपने धन को बचा भी सकते हैं, अपने धन के ज़रिए और धन प्राप्त भी कर सकते हैं। आज आप अपने परिवार को पर्याप्त समय देंगे। आज आप उन्हें महसूस होने देंगे कि आप उनका कितना ख्याल रखते हैं। उनके साथ बहुत अच्छा वक्त बिताएंगे और साथ में प्रेम जीवन के मामले में भी बड़ा ही अच्छा दिन है। प्रेम हमेशा आत्मीय होता है और ये बात आज आपको अनुभव होगी। अगर आप कोई नए व्यवसाय की योजना बना रहे हैं, सोच रहे हैं, तो बहुत जल्दी फैसला करें, क्योंकि आपके सितारे बड़े मेहरबान चल रहे हैं इन दिनों में और आपकी राशि के स्वामी का कर्क राशि में आना आपके लिए वाकई में बड़ा मेहरबान होने वाला है। जो आप करना चाहते हैं उस और कदम बढ़ाने में घबराएं नहीं। जब तक कदम नहीं उठाएंगे तब तक काम नहीं बनेगा। घबराना नहीं है, कॉन्फिडेंट रहना है और कॉन्फिडेंट रहते हुए अपने काम की तरफ ध्यान देना है। बातचीत में काफ़ी कुशलता रहेगी जो आपके आर्थिक पक्ष को मजबूत करेगी। शादीशुदा लोग हैं जो, उनके लिए भी समय काफ़ी अच्छा है। अभी तक अगर आपके लिए, शादीशुदा लोगों के लिए हालात काफ़ी मुश्किल चल रहे थे, तो अब आप देखेंगे कि आपके हालात जो हैं वो सुधरते हुए दिखाई देंगे। दाम्पत्य जीवन आपका अच्छा रहेगा। धन संपत्ति के मामले में ज़बरदस्त है। जिस भी काम को कर रहे हैं वहाँ अच्छा रहेगा। हाथ में पैसा भी आएगा, धन आने का योग भी बना हुआ है, चाहे वो सैलरी के रूप में हो या आपका कोई फंसा हुआ पैसा भी हो सकता है। पारिवारिक जीवन काफ़ी उत्तम बना हुआ है, पारिवारिक स्थितियाँ अच्छी हैं, प्रेम जीवन अच्छा है। व्यवसाय करने वाले लोगों को नई नई चीज़ें जानने का मौका मिलेगा। और देखिए, कुछ अगर नेगेटिव चीज़ होती भी है तो भी आपको घबराना नहीं है, क्योंकि जब तक आपके सामने नेगेटिव चीज़ें नहीं आएंगी तब तक आप चीज़ों को अच्छे तरीके से नहीं समझ सकेंगे। ठीक है, तो ये चीज़ें आपके लिए बहुत बेहतरीन होने वाली हैं। अब इस दिन एक कार्य ज़रूर करें। क्या कार्य करना है आपको? ये जो दिन है ना, ये मंगलवार का दिन है और मंगलवार ज्येष्ठ मास का आखिरी मंगलवार है। हनुमान जी का दिन है। हनुमान जी की आराधना ज़रूर करें। हनुमान चालीसा का पाठ इस दिन आप ज़रूर करें, बहुत अच्छा रहेगा, बहुत अच्छे लाभ भी आपको देंगे। आपके जो रुके हुए कार्य है ना, उनमें भी ये बहुत अच्छे आपको प्रभाव देने में सफलता देने वाला होगा। चलिए 31 मई की बात कर लेते हैं। अब 31 मई का दिन कैसा है?
तो मैं पहले बता चुकी हूँ, ये दिन बहुत अच्छा है क्योंकि ये एकादशी का दिन है। nirjla ekadshi, निर्जल रहकर इस दिन एकादशी का व्रत किया जाता है। जो व्यक्ति एकादशी का व्रत नहीं करता है वो अगर इस एक व्रत को भी कर ले तो भी उसको 24 की 24 एकादशी का फल मिल जाता है। अब इस दिन देखिए ज़रूरतमंद लोगों को दान पुण्य करने का विशेष महत्व होता है। इस दिन बहुत अच्छे दान किए जाते हैं। ऐसा दान जो सभी दानों में सर्वश्रेष्ठ है, जल का दान। इस दिन जल का दान किया जाता है। इस दिन लोग प्याऊ लगाते हैं, मीठा पानी पिलाते हैं, मिट्टी के घड़े पानी भरकर दान करते हैं। तो आप भी कुछ ना कुछ दान ज़रूर करें क्योंकि ये हमें, ये जो दिन है ना, हमें हमारे शरीर को नई ऊर्जा देता है। अगर आप व्रत कर सकते हैं तो बहुत अच्छा है, व्रत नहीं करते हैं तो भी आप इस दिन एकादशी कथा को ज़रूर सुनें और उसका फल आपको ज़रूर मिलेगा। भगवान विष्णु की कृपा प्राप्त होगी। इसको देव व्रत भी किया जाता है। इस एकादशी का इतना महत्व है और कुछ ना कुछ दान आप ज़रूर करें। जो व्रत नहीं है वो वो भी, जो व्रत व्रत कर रहे हैं वो भी आप शुद्ध पानी जो है आ, मिट्टी के मटके में भरकर आप पिला सकते हैं। सिंपल पानी भी आप पिला सकते हैं अगर आप आ, मीठा पानी नहीं पिला सकते हैं तो। पर इस तरह का दान करना बहुत अच्छा रहेगा। जहाँ तक राशिफल का सवाल है तो तुला राशि के लोगों के लिए आज का दिन जो है अच्छा रहने वाला है। बारहवें भाव में चंद्रमा आपके हैं ही, लेकिन शाम के समय आपकी लगन में आ जाएंगे। विदेश से लाभ होता हुआ दिख रहा है। भाग्यशाली आ, समय जो होगा वो दोपहर दो बजे के बाद का समय आपके लिए रहेगा। कोई भी महत्वपूर्ण अगर निर्णय आपको लेना है तो आज ले सकते हैं, अच्छा रहेगा। आज कोई व्यक्ति आपको तोहफे में कुछ चीज़ ऐसी दे सकता है जो वाकई में आपके होश उड़ा दे। कोई ऐसा तोहफा आपको मिल सकता है जिससे पाने वाले को और देने वाले को दोनों को खुशी होगी। तो ये वक्त काफ़ी अच्छा है। कुछ खर्चा भी दिखाई दे रहा है, कुछ खर्चा भी होगा, लेकिन खर्चा आपको परेशान नहीं करेगा। अच्छा, आपके जो अगर इस दिन ऑफिस में बात करूं तो ऑफिस के माहौल को आपको थोड़ा संयम से देखना होगा क्योंकि कोई व्यक्ति आपको बेईमानी लग सकता है, माहौल ख़राब हो सकता है। तो ऐसे में आपको अपने उच्च अधिकारियों से बात करने में बिल्कुल नहीं हिचकिचाना है। अगर आप करना चाहते हैं तो बात कर सकते हैं। बाकी दिन जो है अच्छा है। और अधिक जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।